जैसा कि बहुत सारी बाते हो रही हैं वाइरल की हो रही है तो हम यहां यह भी जानना चाहेंगे कि आपके माइने में मशूर होना क्या होता है यह बड़ा मुश्किल और बड़ा टिपिकल इगले कांट्रवरिशल सवाल बोच 3 सवाल पॉपॉलार्थी क्या है मुझे यह लगता है कि मकबूलियत के अपने अपने अक दाएरे हैं पॉपॉलार्थी के जिसे ओम परकाश जी को परजाबती जी को दस लोग जानते हैं दस लोग उनके फैन हैं तो उनका दाइरा है उनकी पॉपलारिटी का जिसमें वो कम से कम दस लोग तो आते हैं अनस्फेजी के दाइरे में शायद पांच लोग आते हैं तो ये दाइरे हजारों में भी होते हैं, लाखों में भी होते हैं, और करोडों में भी होते हैं, तो मुझे लगता है कि आपको और आपकी शायरी को पसंद करने वाला जो भी इनसान है, हमें उसकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए, एतराम करना चाहिए, और अपने उस दाइरे को कुछ समझना चाहिए कि मेरा जो पॉपॉलरिटी का दाइरा है वो मुझसे क्या चाहता है मखबूल तो आप बहुत खराब करके भी हो जाते हैं अच्छा करने के बाद अगर कुछ लोग आपको पसंद करने लगें और आपके पीछे या आपके मुग पर कहते हैं आप अच्छा कह रहा हैं तो मुझे लगता है कि मेरे लिए उससे बड़ा इतमिनान कोई नहीं है और लगतार चाहिए वो सोचल मीडिया हो स्टेज परफॉमेंस हो हम सबी कोशिश करते रहते हैं कि ज्यादा लोगों तक पहुंचें और अच्छा करके पहुंचें खराब करके रहे हैं और वो जो पॉपलाइटी है हमारी वो देर तक चले है रारेज करना थे उन्हें पू जब जाएं तो हमें यह एसास हो कि हम कुछ ऐसा कर गए कि हमारे बाद भी कुछ लोग बात करेंगे कि हाँ एक इनसान था जिसने ये शायरी की ये उसकी शायरी की खुसूसियात थी तो हमारा चीवमेंट है इससे ज़्यादा क्या हो सकता है तो बस पॉपलाइटी के लिए बहुत इमांदारी से महनत करें शॉर्टकट बहुत सारे हैं एक रील हीट होती है और महीने बर बाद फिर कुछ लिए कोई जिगर भी नहीं करता है उसकी वैल्यू है लेकिन हमें और निलंतरता रखने हैं उस पर बात करनी पड़ेगी थोड़ी काम करना पर मुश्किल है इसलिए कि बहुत लोग हैं जो कंटेंट के रेट करते हैं पूरे दिन पूरी दुनिया में तो बहराल कोशिश जा रही है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें